नमस्कार, मैं हूं आपके संग नित्यम मंत्र यंत्र तंत्र वास्तु के विशेष कार्यक्रम के साथ। इंटरव्यू देते देते थक गए हैं तो करें ये उपाय। इंटरव्यू में सफलता के उपाय, नौकरी मिलना 100% गारंटी। अगर आप लाख कोशिश के बावजूद भी आपको नौकरी में सफलता नहीं मिल रही है, इंटरव्यू में सफलता नहीं मिल रही है या आपको नौकरी नहीं मिल पा रही है, तो जो उपाय मैं आज आपको बता रहा हूं, अगर आप इसको करेंगे तो निश्चित रूप से आपको इंटरव्यू में सफलता मिलेगी और आपको नौकरी लग जाएगी। ये उपाय ट्रायल एंड टेस्टेड है, काफ़ी लोगों पर आजमाया गया है, उनको रिजल्ट मिला है, उसी आधार पर ये आपको भी बताया जा रहा है। तो मैं आज आपको दो उपाय बताऊंगा। इस उपाय में से किसी दो उपाय में से एक उपाय आपको करनी है, दोनों उपाय एक साथ आपको नहीं करनी है। अगर आप दोनों उपाय एक साथ करेंगे तो आपको सफलता नहीं मिलेगी। तो सीधा हम चलते हैं पहला उपाय पर। जो पहला उपाय है इसमें आपको क्या करना है, किसी अच्छे दिन या अच्छे मुहूर्त में सुबह जल्दी उठकर स्नान करने के बाद सफ़ेद कपड़े की आसन पर पूर्व दिशा की ओर मुख करके आपको बैठ जाना है। इसके बाद सामने एक पीला कपड़ा बिछा लीजिए, उस पर एक से आठ दानों वाली स्फटिक की माला उस पर रख दीजिए। इस पर केसर तथा इत्र छिड़क कर धूप दीप दिखाकर इसका पूजन करें। इसके बाद जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूं, इस मंत्र की जाप करनी है आपको। मंत्र है ओम ह्रीं बागवादनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। फिर से सुनिए, ओम ह्रीं बागवादनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। अब इसका जाप आपको करनी कैसे है, किस तरह से आप किस लय में इसको जप करना है, इसको जप करना है इसे सुनिए फिर से, ओम ह्रीं बागवादनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। ओम ह्रीं बागवादनी भगवती मम कार्य सिद्धि कुरु कुरु फट स्वाहा। इस तरह से आपको इसका जप करनी है। अब जप की क्या विधि है, इस मंत्र की जप की दो विधि है। जो पहली विधि है उसमें क्या करना है आपको, मंत्र की जाप 31 बार 11 दिनों तक लगातार करना है। यानी कि पहला दिन 31 बार, दूसरा दिन 31 बार और इस तरह से 11 दिनों तक इस मंत्र का 31 31 बार आपको जप करनी है। इससे आपकी माला सिद्ध हो जाएगी और ये एक सिंपल माला से एक विजय माला में कन्वर्ट हो जाएगा, बन जाएगा। अब जो दूसरी विधि है, दूसरी विधि में अगर आपके पास समय कम है, आप चाहते हैं आपको सफलता मिल जाए, तो इसमें क्या करना है कि मंत्र की जाप आपको 1008 बार करनी है। इसको जप करने के बाद जब ये जप आपकी पूरा हो जाए तो जब भी किसी इंटरव्यू में जाएं तो इस माला को पहन कर जाएं या अपने जेब में रख करके जाएं। ये उपाय करने से इंटरव्यू में सफलता की संभावना 100% बढ़ जाएगी। ये बहुत ही कारगर उपाय है, काफ़ी लोगों ने इसको किया है और उसे सफलता मिली है। मैंने खुद किया है और मुझे 100% सफलता मिली है। तो अगर आप अगर अगर आप इस उपाय को करते हैं तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलना ही मिलना है।
अब जो दूसरी उपाय है, ये उपाय है नींबू का उपाय है। अब इसमें क्या करना है आपको, जिस दिन आपकी इंटरव्यू है सुबह उठ जाएं, स्नान कर लें और एक नींबू ले लें, उसे धो लें, उस पर चार लौंग चार दिशाओं में गाड़ दें और जो मंत्र मैं आपको बता रहा हूं इसका एक से आठ बार जप करना है। तो सिंपल है, एक नींबू लेना है, उसमें चार लौंग चार दिशाओं में गाड़ देना है। उसके बाद जो मंत्र है ओम श्री हनुमते नमः, ओम श्री हनुमते नमः, इस मंत्र का एक से आठ बार जप करना है। इसके बाद इस नींबू को अपने साथ ले जाएं, जहां भी जब भी इंटरव्यू में आप जाते हैं तो इस नींबू को अपने साथ ले जाएं, आपको नौकरी मिलने की संभावना पूरी तरह से बढ़ जाएगी। लेकिन आप ये ध्यान रखें कि दोनों उपाय आपको एक साथ नहीं करनी है। इसके साथ साथ जब अगर आप मंत्र की जाप नहीं कर सकते हैं, जो मैंने दो मंत्र आपको बताई है उनमें से कोई एक मंत्र का भी जाप आप नहीं कर सकते हैं, आपके पास समय नहीं है, तो कुछ और ख़ास उपाय है जिसको करके भी आप इंटरव्यू में सफलता पा सकते हैं। जो उसमें पहली उपाय है उसमें क्या करना है आपको, जब भी आप किसी इंटरव्यू देने जाएं तो गुड़, चना या गेहूं के आटे के पेड़े में, जो गेहूं का आटा है उसको गूंथ लीजिए, उसमें गुड़ अंदर डाल करके उसका एक पेड़ा बना लीजिए, उसको आप एक पेड़े की तरह बना सकते हैं। और रास्ते में कोई भी गाय नज़र आए तो उसे अपने हाथ से ये खिला दीजिए, आपको निश्चित रूप से शुभ समाचार मिलेगा। इसके अलावा इंटरव्यू देने जाने से पहले सुबह सूर्योदय से पूर्व स्नान करते समय पानी में थोड़ी सी पिसी हल्दी मिलाकर स्नान करें, फिर भगवान के सामने ग्यारह अगरबत्ती जलाकर अपनी मनोकामना कहें, इससे भी आपको सफलता मिलने की संभावना बढ़ जाएगी। इसके साथ साथ इंटरव्यू देने के लिए निकलते समय एक चम्मच दही और चीनी खाकर निकले। और निकलते समय ये ध्यान रहे कि जब आप अपने घर से बाहर निकलते हैं तो सबसे पहले आपका दायां पैर घर से बाहर निकलना चाहिए। तो जब आप ये उपाय करेंगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। जो इसमें पहला और दूसरा उपाय है वो काफ़ी असरदार उपाय है। इसके साथ साथ जो कुछ और ख़ास उपाय मैंने आपको बताए हैं, अगर आप पहला और दूसरा उपाय नहीं कर सकते हैं तो इन उपाय को भी करके जाएंगे तो निश्चित रूप से आपको सफलता मिलेगी। आज मैंने आपको बताया कि इंटरव्यू में सफलता के लिए कौन सी उपाय करनी है। अगर आप इंटरव्यू देते देते थक गए हैं तो निश्चित रूप से जो उपाय मैंने आज आपको बताया है, इन उपाय को करेंगे तो आपको सफलता मिलना हंड्रेड परसेंट गारंटी है। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो कृपया इसे लाइक करें, सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, ताकि अगर उनको भी नौकरी में दिक्कत हो रही है या इंटरव्यू में सफलता नहीं मिल पा रही है तो वो भी इन चीज़ों का फ़ायदा उठा करके नौकरी में सफलता पा सकते हैं या इंटरव्यू में सफलता पा सकते हैं तथा अपनी ज़िंदगी को आनंदमय बना सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही, धन्यवाद।